हेलो फ्रेंड्स बेलकूम टावर यूट्यूब चैनल डियर एक्जाम स्टेडी मेरा नाम विनोथ कमार है और आज हम इमाचल प्रदेश की प्रमुक नदियों के बारे में बात करने जा रहे हैं तो चलिए आज देखते हैं माचल प्रदेश की नदियों को जो है शौट कट ट्रिक से कैसे याद रखा जाता है तो मैंने यहां पे जो लिखा हुआ है राइट हैंड साइड है हमारी और यह लेप्ट हैंड साइड है तो हम नदियों का स्यूगेंस में बनाया हुआ हुआ है राइट हैंड साइड टू लेप्ट हैंड साइड तक जैसे पहले नदियों पर आति यमना फिर आती है सै पिर आति हैं बैया स्यूट कर रग है तो यमना को पुरानिक नाम में-कालिंदी नेक्स राता है साइड इंडisure नेक्स्त नेक्स्ट है व्यासका जो व्यास के लिए स बियास राभी और चिनाब में या जो है उनली बियास में आता है तो जिसके लास्ट में या आएगा इसका मतलब है कि बियास का नाम जो है अर्जिक्या है जिसमें या आएगा तो देखिए या जो है किसी असकनी में भी नहीं है परशुनी में भी नहीं है इराविती में नही नहीं है बिपाशा में भी नहीं है सतुद्री में भी नहीं है कलिंदी में नहीं है तो इट मिंस जहां पर या या आ रहा है वो किसका है ब्यास का है नेक्स देखते हैं ब्यास का जो संस्कृत नाम है वो है बिपाशा जैसे ब्यासा से बिपाशा ब्यासा ब्यासा बिपाशा म अक्सर दिखाई दता है राभी और शानी जो हैं दोनों ही similar से लगते हैं ठीक है next बात करते हैं राभी का जो संस्कृत नाम है उसका नाम है इराबती इराबती मतलब राब राब मतलब राबी ठीक है दोस्तो तो next आती है last नदी है हमारी चिनाब चिनाब का जो नाम है वो क्या है असकिनी ठीक है दोस्तो तो अब आगे बात करते हैं इनकी length के बारे में तो देखिए इनकी length के बारे में shortcut trick से कैसे याद रखेंगे तो मैंने तभी chart बनाया आपके लिए right hand side to left hand side देखिए right hand side में जो हमारी नदी आती है वो कौनची है यमना और यमना की अप्रोक्स length जो है 22 km है और चिनाब की जो है 122 है तो ऐसे याद रखना है कि right hand बाली side की जो पहली नदी है उसकी 22 km है और left hand side की जो पहली नदी है वो उसके किनी है 122 तो यमना की total length जो है 22 किलो मेटर है और चिनाब की 122 सतलुज की जो लेंद है वो 320 किलो मेटर है ठीक है दोस्तों और ब्यास की जो है 256 और राबी की जो है 100 तुंजा किलो मेटर नेक्स बात करते हैं इनकी साहिक नदियों के बात करते हैं तो चिनाब की दो साहिक नदियां है चंदर और भागा ठीक है दोस्तों नेक्स्ट है राबी राबी की जो साहिक नदियां वो है बांदल, तंतगिरी, चतरानी, सियूल और साल सियूल का जो है एक most important fact भी है सियूल नदि जो है इमाचल प्रदेश की ऐसी नदि है जिसका पानी गंगा नदि की तरह खराब नहीं होता है नेक्स बात करते हैं ब्यासकी तो ब्यासकी जो साहिक नदियां है वो है बनेर, बान गंगा, लूनी, पारबती, सैंज, तीरतन, हारला और उहल तो इसमें सबसे इंपॉर्ड़न फैक्ट के है साहिक नदियों में पारबती नदिय जो है सबसे बड़ी साहिक नदिय है ब्यासकी नेक्स बात करते हैं बस्पा, सतलुज, सतलुज की दो ही साहिक नदियां है बस्पा और स्पिती नेक्स बात करते हैं यमना की यमना की जो साहिक नदियां हुआ है गिरी, टौस, पबर और आंत्रा ठीक है दोस्तों ये तो होगी साहिक नदिया नेक्स बात करते हैं कि ये इनका उद्गम स्थल कहां पर है जैसे चिनाब नदि है तो चिनाब नदि का उद्गम स्थल जो है बारलाचा दर्रे लाहल स्थिती से मिलती है जहां पे चंदरा और भगा जो है तांडी नामक स्थान पर मिलती है तो वहां पे क्या बन जाती है ये चिनाब बन जाती है नेक्स बात करते हैं रावी की रावी जो निकलती है बड़ा बंगल कांगडा से निकलती है नेक्स बात है ब्यास ब्यास जो है रोतांग दर्रे से निकलती है नेक्स बात करते है सतलू सतलू जो है मांस रोबर जील रक्कस थाल तिबज से निकलती है Next बात करते हैं यमना यमना जो है यमनोत्री से निकलती है कालिंदी प्रभट उत्राखन से चलिए दोस्तों कुछ और मेहत्रपून तत्यों के बारें बात करते हैं जो exam के point of view से जरूरी है जैसे बात करते हैं चिनाव चीनाव हमाचल प्रदेश की ऐसी नदी है जिसमें सोने के कंड मिलते हैं और जल गन्नतव के हिसाब से हमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है नेक्स्ट बात करते हैं रावी अराभी की जो स्यूल नदी है ये एक ऐसी नदी है जिसका पानी जो अगंगा की तरह खराव नहीं होता है नेक्स्ट बात करते हैं ब्यास ब्यास का key factor क्या है पारबती नदी जो है इसकी सबसे बड़ी साहिक नदी है नेक्स्ट है सतलुज नदी सतलिज नदी को जो है लाल नदी से भी जाना जाता है और ये हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी या सबसे लंबी नदी है नेक्स बात करते हैं यमना यमना हिमाचल प्रदेश की एकमतर सहर पॉंटा साहिब में बैती है और ये हिमाचल प्रदेश की जो है सबसे छोटी नदी है I hope दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा अगर हमारा वीडियो पसंद आया होगा तो हमारे वीडियो को लाइक, कमेंट and शेयर करें और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना बोले Thank you